हाय फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ कढ़ी की एक बहुत ही यम्मी सी रेसिपी जो कि आप लोग को बहुत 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 अच्छी लगेगी। तो और जो कि फटाफट बनकर तैयार भी हो जाएगी, ज़्यादा बिना किसी तामझाम के फटाफट हो जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। ऐसे तो कढ़ी बनाने में बहुत टाइम लगता है, लेकिन मैं जिस तरीके से बनाऊँगी उस तरीके से बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, फटाफट बन जाएगा। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कुछ चीज़ें लेके रखी थी जो कि मैं कढ़ी में इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीन टमाटर लिए थे लिए थे, तीन प्याज लिए थे बड़े साइज़ के, और लहसुन लिया था थोड़ा सा ज़्यादा, और लाल मिर्ची ली थी। और इधर तड़के के लिए मैंने लिया था मेथी लिया था, सरसों दाना लिया था और हींग ली थी। तो इसका हम तड़का लगाएंगे। तो तड़के में मुझे ये सारी चीज़ें अच्छी लगती है और मैं गोटा धनिया भी डालती हूँ, तो वो भी मैं इस्तेमाल करूँगी तड़के के टाइम पे। तो बस फ्रेंड्स यही सामान चाहिए होता है हमको। और अगर आप लोगों के पास कड़ी पत्ता हो तो वो भी ज़रूर डालें। तो उसके बाद से मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया था और यहाँ पे मैं डेढ़ कटोरी बेसन में बना रही हूँ कढ़ी। तो देख सकते हैं मैंने डेढ़ कटोरी बेसन यहाँ पे डाल दिया है और उसके बाद से मैं दही लूँगी। तो ये मैं दही का पाउच जो इस्तेमाल कर रही हूँ उसमें पाव भर दही आती है, मतलब एक पाव आती है। तो मैं इतना ही ले रही हूँ। अगर आप लोग को और ज़्यादा खट्टी चाहिए कढ़ी तो आप लोग हाफ़ के जी तक इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर क्वांटिटी वो अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो मुझे इतना परफेक्ट लगता है क्योंकि बहुत ज़्यादा खट्टा भी नहीं चाहिए होता है हमको। तो इसी दही में से मैं दो से तीन चम्मच दही निकाल के दो से ढाई चम्मच दही अलग रख लूँगी, क्योंकि हम जो पकौड़े बनाएंगे उसमें इस्तेमाल करेंगे इसको। तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे बेसन दही दोनों ले लिया और अब हम इसको अच्छे से मथेंगे। तो मैं इससे मथ रही हूँ, आपके पास अगर ब्लेंडर हो तो आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी से मथूँगी, मुझे इससे ज़्यादा ठीक लगता है। तो देख सकते हैं इस तरीके से इसको अच्छे से मथ लेना है। और फ्रेंड्स इस तरीके से जैसे मैं बता रही हूँ इस रेसिपी से आप बना करके देखिएगा एक बार कढ़ी, आप लोग को बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि सीरियसली गाइस बहुत फटाफट बन भी जाती है ये कढ़ी और टेस्ट तो बहुत ही अल्टीमेट आता है, बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो देख सकते हैं मैंने इसका जो भी लम्स थे वो अच्छे से ख़त्म कर लिए हैं इस तरीके से मथते हुए। तो आप लोग भी ऐसे ही करें और बेसन में कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए, इसके लिए इस तरीके से अच्छे से मथ लें। पहले पानी ना डालें, नहीं तो आप पानी पहले डाल देंगे तो आप मथ नहीं पाएंगे ठीक से और इसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो इसीलिए मैंने पहले बिना पानी डाले इसको अच्छे से कर लिया था और उसके बाद से फिर हम पानी डालेंगे। तो फ्रेंड्स कढ़ी में तो ज़्यादा ही पानी डाला जाता है, मतलब कि कढ़ी को काफ़ी देर, अगर कभी ऐसा हो जाता है कि आप लोग की कढ़ी पतली हो जाए तो आप उसको थोड़ा ज़्यादा पका दें, यानी कि 10 से 15 मिनट और एक्स्ट्रा पका दें ताकि कढ़ी जो है गाढ़ी हो जाए, क्योंकि बेसन होता है तो पानी को सोख लेता है, इसकी वजह से हमारी जो कढ़ी की कंसिस्टेंसी है वो बहुत सही हो जाती है, कोई दिक्कत नहीं होती है। तो मैं यहाँ पे किसी मेजरमेंट से पानी नहीं डाल रही हूँ, मैं यहाँ पे अपने हिसाब से पानी डाल रही हूँ, क्योंकि क्योंकि मुझे तो अंदाज़ा है तो मैं ऐसे कर लेती हूँ। तो आप लोग भी अपने हिसाब से देख लें, उसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको कढ़ी गाढ़ी लग रही हो तो थोड़ा सा गर्म पानी डाल के उसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो ठीक हो जाएगा। और अगर पतली हो गई है तो आप उसको कुछ टाइम तक और पका लें, तो इससे आपकी कढ़ी जो है वो परफेक्ट हो जाएगी। और उसके बाद से मैंने यहाँ जो दही ली थी उसी में थोड़ा सा बेसन और डाला है मैंने, क्योंकि हम ये पकौड़े के लिए कर रहे हैं। तो इसमें हम थोड़ा सा हल्दी डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। तो नमक कम ही डालेंगे क्योंकि हम कढ़ी में भी नमक डालने वाले हैं। और उसके बाद से थोड़ा सा गरम मसाला मैं यहाँ पे डालूँगी और कुछ भी ऐड नहीं करेंगे हम। और पहले हम दही के साथ इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये मेरा बाउल थोड़ा सा छोटा हो गया था, आप लोग थोड़ा बड़ा बाउल लें क्योंकि इसमें मिक्स करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी मुझे। फिर भी मैंने धीरे धीरे करके इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। देखिए इसमें भी बिल्कुल लम्स नहीं पड़ना चाहिए। तो पहले ही आप लोग इस तरीके से मिक्स कर लेंगे तो बहुत अच्छा बनेगा ये और बिल्कुल भी लम्स भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि बेसन जो है ना उसमें बहुत जल्दी लम्स पड़ जाता है, तो इसका बहुत ध्यान रखना पड़ता है। तो बस अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो देख सकते हो फ्रेंड, चैनल पर और भी बहुत सारी वीडियोस है, आप लोग प्लीज़ आकर के एक बार ज़रूर देखें। और मैंने बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी शेयर की हुई है जो कि फटाफट बन जाती है घर की चीज़ों से। मैं ज़्यादा वैसी रेसिपी नहीं लेके आती हूँ जिसके लिए बहुत ज़्यादा परचेज़ बाहर से कुछ करना पड़े। मैं घर के सामान से बनने वाली रेसिपी ही लेके आती हूँ। तो मेरे चैनल पे एक बार जाके ज़रूर देखें और वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो बस मैंने यहाँ पे बेसन घोल के रख लिया था और उसके बाद से मैंने यहाँ एक कढ़ाई रखी थी और उसके और यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाला था। तो मैं जो तड़का लगाती हूँ कढ़ी का वो हमेशा सरसों के तेल में लगाती हूँ, उससे टेस्ट अच्छा आता है। और तड़के के लिए मैंने दिखाया था आप लोग को कि क्या क्या लिया है मैंने। तो उसमें मैंने सरसों ली थी काली वाली और साबुत धनिया जो होती है गोटा धनिया वो लिया था और मेथी और थोड़ा सा हींग लिया था हमने। तो इसमें हम तड़का लगा लेंगे और उसके बाद से लहसुन मिर्च को भी डाल के इस तरीके से फ्राई करेंगे। और अगर आप लोग लाल मिर्ची खाना पसंद नहीं करते हो तो आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, इसकी जगह हरी मिर्ची डाल सकते हैं, लेकिन कढ़ी में लाल मिर्ची से ही तड़का लगता है तो ज़्यादा अच्छा लगता है। और उसके बाद से थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कश्मीर कसूरी मेथी भी ऐड किया था। तो बस उसको मिक्स करने के बाद से हमारे जो प्याज है वो हम डाल देंगे। और प्याज मैं इसमें कढ़ी में ये देख सकते हैं किस तरीके से लंबा लंबा काटा हुआ है, इसी तरीके से मुझे काटना ठीक लगता है, ज़्यादा बारीक ना करें क्योंकि ये कढ़ी में दिखता है तो अच्छा लगता है देखने में। तो देखिए अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे मैं प्याज का जो इस्तेमाल है वो थोड़ा ज़्यादा ही कर रही हूँ क्योंकि कढ़ी में थोड़ा सा ज़्यादा प्याज अच्छा लगता है। कुछ लोग तो बिना प्याज के भी बना लेते हैं तो हाँ वैसे भी बन जाती है, लेकिन प्याज वाली आप लोग एक बार इस तरीके से बना करके देखिएगा, बहुत पसंद आएगा आप लोग को। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो प्याज है पाँच से पाँच से छः मिनट में भुन के तैयार हो जाएगा। तो इसे स्लो टू मीडियम पे ही भूनें, ज़्यादा हाई फ्लेम पे ना करें, नहीं तो ये जल सकता है। और देख सकते हैं मैंने बहुत ज़्यादा प्याज को ब्राउन नहीं किया है, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट हुआ है। उसके बाद से हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे।
तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे। तो आप लोग चाहें तो बढ़ा भी सकते हैं। टमाटर डालने से कढ़ी में टेस्ट जो है, खट्टा टेस्ट वो बैलेंस हो जाता है, इसलिए मैं डालती हूँ। और उसके बाद से यहाँ पे तीन चम्मच जितना नमक डाला है मतलब स्वाद अनुसार नमक डालें। और उसके बाद से हल्दी भी मैं इसी में डाल दूँगी। और कश्मीरी लाल मिर्च फ्रेंड्स इसमें ना डालें, क्योंकि अगर कश्मीरी लाल मिर्च इसमें डाल दिया जाता है तो इससे कढ़ी का जो कलर है वो बहुत अजीब आता है, मतलब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है देखने में। ना तो वो येलो ही दिखती है, ना वो रेड ही दिखाई देती है। तो कभी भी कश्मीरी लाल मिर्च जो है उसका तड़का ऊपर से लगा दें कढ़ी बनाने के बाद से। तो मैं यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च नहीं डाल रही हूँ, बस हल्दी, नमक, गरम मसाला बस यही डाला है मैंने। और उसके बाद से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसे ढक करके पकाएंगे। तो देख सकते हैं दो से तीन मिनट बाद हमारा ये जो मसाला है ये भी अच्छे से पक गया है। तो जब ये पक गया है तो अब इसमें हम जो हमने बेसन और दही का घोल तैयार किया था अब हम ये भी ऐड कर देंगे इसमें। तो देखिए इसको डाल दिया है मैंने इसमें। और एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें, कभी भी बेसन और ये दही का जब घोल हम ऐड करते हैं इसमें तो हमारी जो फ्लेम है वो ऑफ़ होनी चाहिए, नहीं तो जो दही है वो फट सकती है। तो यहाँ पे मैंने इसको डालने के बाद से दो मिनट के लिए फ्लेम बंद ही रहने दिया और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि हमारा जो टेम्परेचर है इसका वो बैलेंस हो जाए, जिसकी वजह से हमारी जो दही है वो फटे ना। तो बस दो मिनट तक ऐसे चलाने के बाद से फिर मैं फ्लेम चालू कर दूँगी और उसके बाद से देखिए इसको इस तरीके से चलाते रहना। फ्रेंड्स बिल्कुल भी इसको छोड़ना नहीं है, अगर आप छोड़ देंगे तो कढ़ी जो है, जो दही है वो फट सकती है, इसलिए बिल्कुल नहीं छोड़ना है तब तक, एटलीस्ट तब तक ना छोड़े जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। तो जब बॉयल आने लगेगा तब हम इसको चलाना बंद करेंगे। तो अभी मैं इसको कंटिन्यू चलाते हुए भून लूँगी, मतलब पका लूँगी अच्छे से। तो देख सकते हैं हमारी कढ़ी में बहुत अच्छा सा उबाल आ गया है। तो देखिए ये धीरे धीरे थिक होती जाती है, क्योंकि ये बेसन है तो ये पानी को सोखता जाता है, तो कढ़ी जो है अपने आप गाढ़ी होने लगती है। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूँगी। और देखिए हमारी जो कढ़ी है फ्रेंड्स वो बनके पूरी तैयार हो चुकी है। और मैंने इसको कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए बॉईल करने के लिए छोड़ दिया था। और देखिए कितना अच्छा, कितना गाढ़ा हुआ है ये, और ऐसे ही चाहिए हमको। और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना करें, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा थिक रखते हैं इसको तो ये जब ठंडी होगी तो और ज़्यादा थिक हो जाएगी। तो बहुत ज़्यादा थिक कढ़ी भी खाने में मज़ा नहीं आता है, तो हिसाब से ना ज़्यादा पतला ना गाढ़ा, नॉर्मल रखें। और उसके बाद से देखते हैं अपना नेक्स्ट स्टेप। तो यहाँ पे हमको पकौड़े बनाने, पकौड़े बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई रखी थी, उसमें रिफाइंड ऑयल डाला था और हमारा जो बैटर था उसको चम्मच की हेल्प से इस तरीके से डाल लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड कितना आसान है पकौड़े भी बनाना, बहुत ही ईजी वे में बन जाता है। जिसको नहीं आता है वो भी इस तरीके से बना सकता है आराम से। तो देखिए कितना अच्छा कलर भी इसका आया और एकदम सॉफ्ट बनते हैं पकौड़े। ऐसा बिल्कुल नहीं होता कि इसमें कढ़ी वगैरह नहीं जा रही है या कढ़ी इसको ठीक से सोख नहीं पा रही है। तो इन सब चीज़ों का झंझट इसमें नहीं रहता है, फटाफट बन भी जाते हैं और एकदम अच्छे से कढ़ी को भी सोख लेते हैं ये। तो देखिए मैंने यहाँ पे बना लिए पकौड़े।
और उसके बाद से हम इसको डाल देंगे कढ़ी में। तो यहाँ पे मैंने कढ़ी उतार के रखी। और उसके बाद से कढ़ी में पकौड़े डालने के बाद से मैंने, मुझे यहाँ पे तड़का देना है उसको। तो इधर मैंने करछी ली है जिसमें मैंने सरसों का तेल डाला है और इसमें मैं थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च डालूँगी। तो इस तरीके से गोल गोल काट के मैंने डाला है। तो हम लोग थोड़ा सा चटपटा या स्पाइसी खाना पसंद करते हैं, तो इसलिए मैं थोड़ी सी मिर्ची का इस्तेमाल ज़्यादा कर रही हूँ। आप लोग कम खाते हो, कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो मिर्ची काट के डाली थी, आप लोग चाहें तो एक भी काट के डाल सकते हैं। तो देखिए इसको अच्छे से इस तरीके से हिलाते हुए मिक्स कर लेंगे ताकि हमारी जो हरी मिर्ची है वो अच्छे से भून जाए। और उसके बाद से मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है। तो इस स्टेज पे कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करते हैं तो कढ़ी का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो बस अब हमारी कढ़ी तैयार है सर्व करने के लिए। तो बहुत ही टेस्टी बनता है गाइस, इस तरीके से बना के देखिएगा और फटाफट बन भी जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है बनाने में। तो अब बस इसको मिक्स करेंगे हम। तो देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है इसका और कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो बस अब इसको मैं चला के अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि हमारे जो तड़के का सेंट है वो पूरा अच्छे से पूरी कढ़ी में मिक्स हो जाए। तो लग रहा है ना फ्रेंड्स, बहुत ही यम्मी सी, बहुत ही टेस्टी सी कढ़ी। तो आप लोग भी इस तरीके से ज़रूर बनाएं। और अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.